वीडियो में आपका स्वागत है phone pay application में account कैसे बनाय जाता है और phone pay app में bank account को कैसे link किया जाता है और phone pay account से money transfer कैसे किया जाता है और phone pay account से balance कैसे चेक किया जाता है अपने bank का तो गुरू हमारे साथ बने रहे इस video के last तक तो इस सारे सवालों का जबाब आपको इस video में मिल जाएगा तो सबसे पहले वीडियो के description box में आपको link मिल जाएगा phone pay का तो click करके वहाँ से आप download कर सकते हैं download करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका download हो रहा है और download होने के बाद आप इसे open कर लेंगे तो चलिए हम यहाँ पे इसे open कर लेते हैं open करने के बाद यहाँ पे Phone Pay का लोगो आपको दिखेगा इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नमर इंटर करना है जो आपके bank में register है तो चलिए finally हम यहाँ पे мubile नमर इंटर करेंगे और इसके बाद प्रोसीड बाले ओप्सण पे किलिक करेंगे यहाँ पर आप एलाओ का परमिसंदी देंगे तो चलिए एलाओ पर हम किलिक कर देते हैं और यहाँ पर जो आप मोबाल नमर दिए है Countault पे एंटर हो जायेगा अगर आप फॉन पे में बैंक एकांट लिंक करना चाहते हैं तो यहां पे देख सकते हैं प्रोफाइल वाले ओप्शन पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके सामने में बहुत सारा बैंक एकांट खुल जागा तो आपका कौन सा बैंक है उस पे आप क्लिक करें और जो सीम आपका बैंक में रेजिस्टर है उस पे आप किलिक करेंगे तो हम किलिक कर देते हैं इसके बाद कंटिन्यू वाले उप्शन पे किलिक करेंगे और आपका सीम वेरिफिकेशन किया जाएगा तो अगर आप लिमिटेड पेक से रिचार्ज करते हैं तो यह प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाए प्रोसीट टू एडवाले उप्शन पे आप किलिक करेंगे और किलिक करने के बाद आपका फाइनली यहां पे बैंक एकांट एड़ हो चुका है फाउंड पे में तो गर आप यूपी आई पीन बनाना चाहते हैं तेरी सेट पीन पे आप किलिक कर देंगे और यहां पे जो आपका रजिस्टर मॉलमर होगा उस पे गोटीपी आएगा यूपी आई पीन बनाते समय ओटीपी आचुका है ओटोमेटिक तो यहां पे आप जो भी पीन सेट करना चाहते हैं वह आप यहां पे सेट कर लिजे और कनफरमेशन के लिए फिर से वह देना है उसके बाद राइट वाले अप्षन पे क्लिक कर देना है यहां पर देख सकते यूपी आई पीन सक्सेस्पुली आपका यूपी आइप भी बन चुका है और बनने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं आपको चेक करना है कि मेरा बेंक एकॉन्ट लिंक हुआ या नहीं तो प्रोफाइल वाले उप्शन पर आप किलिक करेंगे फिर से और किलिक करने के बाद आपको यहां पर देख सकते हैं यहां पर आ जाएगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक तो इस तरह से आप यहां पर चेक कर सकते हैं अब यहां पर मनी टांसफर कैसे करना है सब्सक्राइब करेंगे और आपना यू-पीडिया पिंटर करेंगे तो यहां पर आपका बायलाइस चेक हो जाएगा जिससा कि आप इस की रिंग पर देख रहे तो इस तरह से यहां पर इसकी कर सकते हैं अगर आपको माधियम से आप मनी टांसफर कर सकते हैं क्यूर कोड मा आपके पास कोई भी के और कोड़ परा हुआ तो वह भी यहां पर आप एसके अन करके पेमेंट कर सकते हैं जो भी मनी टांसफर करेंगे उसका हिस्टरी कैसे दखेंगे कि कब कितना पैसा भेजा तो home page पे आएंगे देखिए कोने में एक option आपको मिलेगा history का तो यहां पर हीस्टरी पे जब आप加 कलिक करेंगे तो का सारा डिटेल दिखेंगा कौन से आदमी को कितना पैसा भेज़े हैं कब भेज़े हैं कितना डेट को भेज़े हैं सारा डीटेल यहां पर आपको बता जाएगा इस तरह से आप फॉन पे में एकॉंट बना सकते हैं और बैंक एकॉंट को भी लिंक कर सकते हैं और मनी टांसफर भी कर सकते हैं और बैंक ब परमाईस है तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं इंस्टाग्राम पे भी आप बता सकते हैं